Sarna dharma code क्या है? क्या Sarna dharma code मिलनी चाहिए या नहीं? Sarna dharma code की मांग कब उठी? क्या पहले sarna code थी या नहीं? Sarna dharma code की आवश्यकता कब और क्यों पड़ी? Jharkhand विधानसभा से Sarna dharma code पास हुई है या नहीं? सिर्फ राजनीति। केंद्र सरकार आखिर Sarna dharma code क्यों नहीं देना चाहती? इससे क्या लाभ और क्या हानि? सरना धर्म एक चुनावी मुद्दा क्यों? इससे चुनाव पर क्या असर पड़ेगा? सरना धर्म पास करने का अधिकार किसके पास? क्या Sarna dharma code के बाद सरना राष्ट्र या आदिवासी राष्ट्र की मांग उठ सकती है? सरना धर्म ही क्यों? इन सभी तथ्यों पर आज खुलकर बात करेंगे। तो नमस्कार, मैं हूं शशि और आप देख रहे हैं Jharkhandi News. तो चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर वीडियो को शेयर अवश्य करें। आइए विस्तार से जानते हैं क्या है Sarna dharma code. Sarna dharma code की मांग का मतलब यह है कि भारत में होने वाली जनगणना के दौरान प्रत्येक व्यक्ति के लिए जो फॉर्म भरा जाता है उसमें दूसरे सभी धर्मों की तरह आदिवासियों के धर्म का जिक्र करने के लिए अलग से एक कॉलम बनाया जाए। उदाहरण के तौर पर जिस तरह हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, जैन, सिख और बौद्ध के लोग अपने धर्म का उल्लेख जनगणना के फॉर्म में करते हैं, उसी तरह आदिवासी भी अपना सरना धर्म का उल्लेख कर सके। सरना क्या है? सरना का मतलब संवारना होता है। मानवता को, मनुष्यता को, आत्मा का परमात्मा से मिलन करवाना होता है। सरना धर्म पर कुरुख ग्रंथ किताब लिखने वाले और राजी पढ़ा सरना प्रार्थना सभा के राष्ट्रीय महासचिव प्रोफेसर प्रवीण उरांव कहते हैं कि सभी आदिवासी गांवों में जो पूजा स्थल होता है उसे सरना स्थल कहते हैं। वहाँ सखुआ पेड़ की पूजा करते हैं या फिर किसी अन्य पेड़ की भी पूजा होती है। प्रोफेसर प्रवीण उरांव कहते हैं कि धर्म मानने के लिए किसी को आधार मानना होता है, ठीक उसी प्रकार आदिवासी सरना स्थल को आधार मानते हैं और सरना धर्म की बातें करते हैं। सरना धर्म की शुरुआत कब? सरना शब्द 1965 ईस्वी में सबसे अधिक चर्चा में आई। कार्तिक उरांव, भीखराम भगत, तेज बहादुर भगत, राम भगत, एतो उरांव जैसे लोगों ने इसका खूब प्रचार किया है। हालांकि सन 1871 से 1951 तक आदिवासियों के लिए जनगणना में अलग धर्म कॉलम था, तो इसे खत्म क्यों किया गया? पहली संविधान सभा ने भारत के संविधान से आदिवासी शब्द ही हटा दिया था। लेखक आश्विनी पंकज की लिखी किताब शून्यकाल में आदिवासी में एक प्रसंग का जिक्र किया गया है, जिसके मुताबिक 2 दिसंबर 1948 को इसी मसले पर संविधान सभा में हुई बहस के दौरान तत्कालीन सांसद जयपाल सिंह मुंडा ने आदिवासी शब्द की जगह अनुसूचित जनजाति शब्द लिखे जाने का जोरदार विरोध किया था। उन्होंने सवाल किया था कि बिना ट्राइबल सब कमेटियों के रिपोर्ट और अनुशंसा के ही फैसले लिए जा रहे हैं, जिस पर डॉक्टर बी आर अंबेडकर का जवाब भी आया था।
Sarna Dharma की मांग। जनजातीय कल्याण शोध संस्थान के पूर्व सहायक निदेशक सोमा मुंडा के मुताबिक Jharkhand के पूर्व मंत्री देव कुमार धान के नेतृत्व में अलग sarna code की मांग को लेकर साल 2015 में एक धरना दिया गया। इसके बाद प्रतिनिधिमंडल ने प्रधानमंत्री और गृह मंत्री को मांग पत्र सौंपा, जिसके जवाब में भारत के महारजिस्ट्रार कार्यालय से 20 नवंबर 2015 को एक पत्र आया। उसमें कहा गया कि साल 2011 की जनगणना में हमें 100 से अधिक जनजातीय धर्मों की जानकारी मिली थी, उनमें 50 से अधिक Jharkhand में ही थे। ऐसे में सरना को अलग धर्म की मान्यता देने पर अन्य धर्मों से भी इसकी मांग उठेगी, इसलिए इस मांगों को स्वीकार नहीं किया जा सकता। Sarna Dharma की मांग क्यों उठी? Sarna Dharma की मांग जब भारत की 2011 की जनगणना में पूरे देश में चालीस लाख पचहत्तर हज़ार दो सौ छियालीस लोगों ने अपना धर्म सरना दर्ज कराया था। इसमें सर्वाधिक Jharkhand में चौंतीस लाख पचास हज़ार पाँच सौ तेईस लोगों ने खुद का धर्म सरना बताया था, जो कि खुद को सरना धर्मावलंबी बताया। वहीं साल 2011 की जनगणना के मुताबिक भारत में आदिवासियों की संख्या दस करोड़ बयालीस लाख इक्यासी हज़ार चौंतीस है। यह देश की कुल आबादी का 8.6 प्रतिशत है। 2018 में सूचना का अधिकार कानून के तहत अधिवक्ता दीप्ति होरो को Jharkhand सरकार के गृह विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक Jharkhand में छियासी लाख से अधिक आदिवासी हैं। इनमें Sarna Dharma को 40 लाख जबकि हिंदू धर्म को 32 लाख आदिवासी मानते हैं। इसी तरह से अन्य धर्म को आदिवासी मानते हैं, जिससे आदिवासियों को सही धर्म नहीं मिल पा रहा। दूसरी बात यह है कि जब विभिन्न जनजातियों के सही आंकड़े ही नहीं मिल पा रहे तो ऐसे में आरक्षण, नौकरी, बजट आदि में इनको लाभ नहीं मिल पा रहा, जिससे आदिवासियों को धर्म की आवश्यकता पड़ी है। Jharkhand विधानसभा से Sarna dharma code पास हुई या नहीं, या सिर्फ राजनीति? Jharkhand विधानसभा ने सरना आदिवासी धर्म कोड बिल को सर्वसम्मति से पास कर दिया है। Jharkhand सरकार ने कहा है कि ऐसा करके आदिवासियों की संस्कृति और धार्मिक आज़ादी की रक्षा की जा सकेगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि सरना आदिवासी धर्म कोड का प्रस्ताव Jharkhand विधानसभा से पारित करा लिया गया है, लेकिन अभी कई लड़ाइयाँ लड़नी है। केंद्र सरकार से इसे हर हाल में लागू कराना है ताकि आगामी जनगणना में इसे शामिल किया जा सके। हमें हमारा हक और अधिकार मिले, इसके लिए हम लड़ाई लड़ने को तैयार हैं। वहीं Jharkhand के पूर्व मंत्री बंधु तिर्की का मानना है कि Jharkhand सरकार ने आदिवासियों के लिए अलग धर्म कोड का बिल लाकर ऐतिहासिक काम किया है। अब केंद्र सरकार की जवाबदेही है कि वह इस संबंधित विभिन्न प्रस्तावों में एकरूपता लाकर आदिवासियों के लिए अलग धर्म कोड का प्रावधान कराए।
केंद्र सरकार आखिर Sarna dharma code देना क्यों नहीं चाहती? केंद्र सरकार Sarna dharma code केंद्र के ही कुछ आदिवासी नेता के कारण इस कोड को पास नहीं करना चाहती। बता दें, गुजरात के आदिवासी नेता छोटू भाई बसावा ने कहा है कि Sarna dharma code की जगह कोई वैसा नाम सोचना चाहिए जो देश भर के आदिवासियों को मान्य हो। वहीं कड़िया मुंडा Sarna dharma code को लेकर Jharkhand में चल रही राजनीति को अनुचित मानते हैं। उन्होंने कहा है कि दुनिया में किसी भी देश में किसी पूजा स्थल के नाम पर धर्म या फिर धर्म कोड नहीं है। हिंदू मंदिर में पूजा करते हैं तो क्या मंदिर धर्म है? ईसाई गिरजाघर में पूजा करते हैं तो क्या गिरजाघर धर्म है? ये तो सीधे हमारी आस्था से जुड़े हैं। किसी की आस्था के साथ राजनीति नहीं की जानी चाहिए। इसी तरह सरना Jharkhand के आदिवासियों का पूजा स्थल है। वहीं कड़िया मुंडा ने कहा है कि अन्य राज्यों में इसमें अलग अलग नाम एवं स्वरूप है, तो क्या अन्य राज्यों के आदिवासियों के लिए अलग अलग धर्म कोड बनाया जाएगा? धर्म कोड कोई सामान्य चीज़ नहीं होती, संविधान के प्रावधानों के तहत ही इसका निर्माण किया जा सकता है। हर राज्य एवं घर के लिए अलग अलग धर्म कोड नहीं हो सकता। Sarna dharma code एक चुनावी मुद्दा, क्या इससे चुनाव पर फर्क पड़ेगा या नहीं? Sarna dharma code एक चुनावी मुद्दा है, इसे पूर्व सांसद सालखन मुर्मू के बातों से समझा जा सकता है। मुर्मू ने कहा है कि Sarna dharma code यदि हर हाल में 2023 में लेना है तो केंद्र की भाजपा सरकार को मजबूत करना ही होगा, जिसके लिए sarna code दो आदिवासी वोट लो जैसे नारे के साथ भाजपा को विश्वास में लेना होगा और जल्द अनिश्चितकालीन रेल रोड चक्का जाम जैसे कार्यक्रम में भी भाग लेने होंगे। सालखन मुर्मू ने कहा है कि भाजपा से दूरी बनाना sarna code चाहने वालों के साथ धोखेबाजी साबित होना है। sarna code नहीं तो वोट नहीं के पीछे भी उन्होंने तर्क दिया है कि वोट के बहिष्कार से कोई लाभ नहीं होगा, चूंकि बाकी तो वोट देंगे ही। यह नकारात्मक रणनीति है, साथ ही संविधान और लोकतंत्र विरोधी भी है। इससे हम समझ सकते हैं कि Sarna dharma code एक चुनावी मुद्दा भी साबित होता दिख रहा है, जिससे बीजेपी को लाभ मिलेगा यह भी दिख रहा है। Sarna dharma code मिलना चाहिए या नहीं? Sarna dharma code मिलना चाहिए या नहीं, इस विषय में हमें आप अपना सुझाव कमेंट बॉक्स में दें। साथ ही अपने साथियों से भी कमेंट बॉक्स में सुझाव देने को कहे। कमेंट बॉक्स में अपना नाम जिला के नाम के साथ अवश्य दे। क्या Sarna dharma code मिल जाने के बाद सरना राष्ट्र आदिवासी राष्ट्र की मांग उठ सकती है? Jharkhand में आदिवासियों के लिए Sarna dharma code की मांग को लेकर विवाद बढ़ता जा रहा है। इसी बीच धर्म कोड के बाद अब आदिवासी राष्ट्र की मांग भी उठ गई है। बता दें कि आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष सालखन मुर्मू ने आदिवासी राष्ट्र की मांग कर नया विवाद खड़ा कर दिया है। Ranchi के मोराबादी मैदान में आयोजित जनसभा में सालखन मुर्मू ने केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि हिंदू राष्ट्र की बात हो रही है। अगर आदिवासियों की मांग पूरी नहीं हुई तो हम इस देश के अंदर आदिवासी राष्ट्र की मांग करेंगे, जिसका केंद्र Jharkhand होगा। मुर्मू ने कहा है कि अगर Jharkhand से आदिवासी खत्म हो गए तो पूरे देश में आदिवासी खत्म हो जाएंगे। देश में लगभग 15 करोड़ आदिवासी हैं जो प्रकृति पूजक हैं, वे न हिंदू हैं न ईसाई हैं, इसलिए उनकी मांगें केंद्र सरकार को पूरी करनी चाहिए। इससे अनुमान लगाया जा सकता है कि सरना राष्ट्र की मांग उठ सकती है। Sarna dharma ही क्यों? Sarna dharma को आदि धर्म भी कहा जाता है। Sarna dharma आदिवासियों में मुंडा, हो, संथाल, भूमिज, उरांव, गोड़, भील इत्यादि खास तौर पर मनाते हैं। ये प्रकृति पूजक हैं और वन, पर्वत, नदियों एवं सूर्य की आराधना करते हैं। सालखन मुर्मू के अनुसार sarna code के अलावा दूसरे नाम से प्रकृति पूजक आदिवासियों के लिए धर्म कोड मांगना भी धर्म कोड आंदोलन को कमजोर करना है, जिससे एक मांग sarna dharma code रखा गया है। Sarna dharma के लिए आगे की रणनीति क्या? सालखन मुर्मू के अनुसार यदि आदिवासियों को उनकी धार्मिक आज़ादी नहीं मिलती है तो 30 दिसंबर को भारत बंद करेंगे। इसके बीच में जो समय बच रहे हैं उसमें हर गांव-गांव में घूमकर इसे चुनावी मुद्दा बनाया जाएगा। उन्होंने कहा है कि भारत में ही आदिवासी राष्ट्र की अवधारणा को धरातल पर उतारा जाएगा। वहीं सालखन मुर्मू ने 30 नवंबर को रेलवे ट्रैक जाम करने की भी चेतावनी दी है। धन्यवाद। Sarna dharma के बारे में यह जानकारी आपको कैसी लगी, हमें आप अपना सुझाव कमेंट बॉक्स में अवश्य दें। साथ ही अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप वीडियो को एक लाइक अवश्य करें।